नमस्ते, मैं हूं Sachin Goyal और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल jaipurthepinkcity पर. मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं. किडनी में पथरी हो जाए तो ये बहुत तकलीफ देती है और इसे बाहर निकालना बहुत ज़रूरी होता है. किडनी की पथरी के लिए आज मैं आपको फौरन काम करने वाला एक घरेलू नुस्खा बता रहा हूँ. किडनी की पथरी को ठीक करने के लिए आपको चाहिए तुलसी और शहद. इसके लिए आपको तुलसी के 10 पत्ते लेकर एक कप पानी में अच्छी तरह से उबाल लेने हैं. उबालने के बाद इस पानी को ठंडा होने के लिए कुछ देर छोड़ दीजिए. जब ये पानी हल्का गर्म रह जाए तो इसमें से तुलसी के पत्ते निकाल दीजिए. इस तरह तुलसी के पत्तों का पूरा सत इस पानी में आ जाएगा. अब इस हल्के गर्म पानी में आपको एक चम्मच शहद मिला लेना है. पथरी के लिए घरेलू सिरप बनकर तैयार हो जाएगा जो फौरन असर करता है. इसे रोजाना दिन में दो बार पीना चाहिए. इससे एक तो पथरी के दर्द में तुरंत आराम मिलता है, लगातार यूज करने से पथरी का साइज कम होता जाता है और फिर पथरी छोटी होकर यूरिन के साथ बाहर निकल जाती है. पथरी की प्रॉब्लम होने पर थोड़ी सावधानियां भी जरूर रखनी चाहिए. पथरी होने पर कोल्ड ड्रिंक्स, चाय, कॉफ़ी, चॉकलेट और अचार नहीं खाने चाहिए. खाने में चना, उबले चावल, अदरक, जूस, सूप और नींबू पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए. पानी खूब पीना चाहिए ताकि बॉडी का यूरिनरी सिस्टम ठीक से काम करता रहे और विषैले पदार्थ बॉडी से बाहर निकलते रहें. इन सभी सावधानियों का ध्यान रखने से पथरी का साइज बढ़ता नहीं है और घरेलू नुस्खा अपना काम ठीक से कर पाता है, जिससे पथरी जल्दी से जल्दी निकल जाती है. आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं. अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी. दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।